के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। चलिए साथी, ज़्यादा समय व्यर्थ न करते हुए क्लास की शुरुआत करेंगे। कल की जो क्लास थी वो आप लोगों से उम्मीद है कि आप लोगों ने उसको देख लिया होगा। बहुत ही अच्छे ढंग से मैंने आपको उसमें बृहद हिमालय के बारे में पढ़ाया था, मध्य हिमालय के बारे में पढ़ाया था, कौन कौन सी रेंज उसकी फैली हुई है, ये सारी बातें मैंने आप लोगों को बताई थी। आज की जो क्लास रहेगी उसमें हम सबसे पहले शिवालिक के बारे में पढ़ेंगे, फिर हम साहब उत्तर भारत के मैदानों के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे करके मैदानों का निर्माण होता है, कैसे साहब हमारे उत्तर भारत के मैदान बने हैं, इन सब के बारे में आज की क्लास में हमें बेटा पढ़ना है। अब आगे बढ़ने से पहले सभी लोग एक बार आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग हमारी इस क्लास का लिंक एक बार स्टेटस पर साहब आप शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी ये क्लास पहुंच सके और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस क्लास का आनंद ले सके बेटा। चलिए साहब, हम बात करेंगे शिवालिक की। तो शिवालिक पर्वत श्रृंखला की अगर बात की जाए तो ये बेटा शिवालिक पर्वत श्रृंखला की अगर बात की जाए तो ये हिमालय की सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला है। हिमालय की क्या है बेटा? सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला है। सभी लोग ध्यान रखेंगे। चलिए साहब, हम बात करेंगे किसकी साहब? शिवालिक की बात कर लेते हैं एक बार। बस एक मिनट का समय दें मुझे और उस समय को यूटिलाइज करना है, हमें कुछ नया सीखना है तो नए सीखने के लिए कुछ नया काम करना पड़ेगा। चलिए साहब, शुरुआत कर लेते हैं शिवालिक पर्वत श्रृंखला की। तो शिवालिक के बारे में हमें क्या पढ़ना है, सभी लोग जरा ध्यान दो। शिवालिक पर्वत श्रृंखला, तो शिवालिक पर्वत श्रृंखला की अगर बात की जाए तो बेटा ये जो शिवालिक पर्वत श्रृंखला है ये साहब आपकी सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला, ये क्या होगी साहब? सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला है। सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला, सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला का मतलब क्या हो गया? ये जो है साहब आपकी सबसे बाद में बनी है। अगर ये निर्माण का क्रम अगर देखा जाए बेटा, तो निर्माण का अगर मैं क्रम आप लोगों के सामने बनाऊं तो निर्माण का क्रम कुछ इस प्रकार से है कि ये जो साहब हमारी शिवालिक थी, ये जो बृहद हिमालय था, इसमें सबसे पहले जो बना है वो बना है साहब आपका बृहद हिमालय। सबसे पहले बना था साहब आपका बृहद हिमालय। बृहद हिमालय के बाद जो निर्माण हुआ है वो निर्माण हुआ साहब आपका मध्य हिमालय का। और मध्य हिमालय के बाद जो बना था वो बना था साहब आपका लघु हिमालय, यानी कि शिवालिक बना है। लघु हिमालय, इस लघु हिमालय का दूसरा नाम क्या है बेटा? शिवालिक भी है। इसे शिवालिक के नाम से भी साहब आपका जाना जाता है। तो इनमें सबसे बाद में बनी है, इसलिए इसे सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला भी कहा जाएगा। सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला है। अच्छा, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि साहब दिखाई नहीं दे रहा है। चलिए साहब इसको बिल्कुल ठीक कर देते हैं। ये जो दिखाई क्यों नहीं दे रहा है इसको भी ज़रा हम सभी लोग देख लेंगे बेटा कि ये दिखाई क्यों नहीं दे रहा है। इसको मैं इरेज कर देता हूँ और इरेज करके मैं इसको दोबारा से साहब आपका आप लोगों के लिए लिख देता हूँ। तो निर्माण का अगर क्रम देखा जाए तो सबसे पहले जो बना वो क्या बना साहब आपका? बृहद हिमालय बना था।
और बृहद हिमालय के बाद जो बना है वो बना था साहब आपका मध्य हिमालय। और जो मध्य हिमालय बना है, इस मध्य हिमालय के बाद जो बना है वो बना है साहब हमारा लघु हिमालय। और इसी लघु हिमालय को क्या कहा जाता है साहब आपका? शिवालिक कहा जाता है। ये जो लघु हिमालय है इसे ही साहब आपका शिवालिक कहते हैं, इसे ही शिवालिक के नाम से साहब आपका जाना जाता है। तो सबसे पहले बना बृहद हिमालय, फिर बना साहब आपका लघु हिमा मध्य हिमालय, और मध्य हिमालय के बाद क्या बना था साहब आपका लघु हिमालय बना था, फिर लघु हिमालय का निर्माण हुआ था। तो इसलिए मैंने इसको कहा है कि ये क्या है साहब, सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला है। एक और बात जरा इसका ध्यान रखें कि बेटा अभी ये निर्माण अधीन पर्वत श्रृंखला है, निर्माण अधीन पर्वत श्रृंखला, निर्माण अधीन, निर्माणाधीन पर्वत श्रृंखला है। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ बड़ा सिंपल है और बहुत ही सिंपल अर्थ इसका बेटा ये है कि जो पर्वत श्रृंखला है अभी इसका निर्माण चल रहा है, अभी पूरी तरीके से सब आपकी ये बनी नहीं है, अभी लगातार ये निर्माण की ओर है। प्रशांत कुमार नमस्ते बेटा, किंग नाइन नाइन फाइव है, नमस्कार बेटा, सभी का स्वागत है हमारा, सबका स्वागत है इसे केसीजी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। सभी लोग ध्यान रखें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी इस क्लास को शेयर करते रहें। शिवालिक से एक और बात समझिए, शिवालिक से एक और बात समझनी है कि ये जगह जगह पर क्या है बेटा, कटी फटी पर्वत श्रृंखला है। ये क्यों है? ये जो है साहब आपकी कटी फटी पर्वत श्रृंखला है। कटी फटी पर्वत श्रृंखला का अर्थ क्या है कि जगह जगह जैसे साहब आपकी ये कटी हुई है, लगातार सतत नहीं है। ये सतत पर्वत श्रृंखला साहब आपकी नहीं है, सतत नहीं है। तो ये जो पर्वत श्रृंखला साहब सतत नहीं है, लगातार जगह जगह से क्या है साहब आपकी कटी फटी पर्वत श्रृंखला है। अगर एक और बात समझिए बेटा, इसे पर्वत श्रृंखला की अगर बात की जाए तो ये जो पर्वत श्रृंखला है, इस पर्वत श्रृंखला में बेटा जो घाटियाँ पाई जाती हैं, यानी कि इस पर्वत श्रृंखला की जो घाटी होंगी, ध्यान रखेंगे क्या कहा मैंने बेटा, ये जो पर्वत श्रृंखला होगा इसे पर्वत श्रृंखला की घाटी, तो इनकी जो घाटी होती है, इन घाटियों को बेटा अलग अलग नाम से जाना जाता है। पर्वत श्रृंखला की घाटी, पर्वत श्रृंखला में जो घाटी है बेटा, श्रृंखला में अगर घाटी की बात की जाए तो पर्वत श्रृंखला में बेटा अगर घाटी की बात की जाए तो इन घाटियों को अलग अलग नाम से जानते हैं। जैसे उत्तराखंड की अगर बात करें बेटा तो उत्तराखंड में इन्हें साहब आपका द्वार कहा जाता है। उत्तराखंड में इन्हें द्वार कहते हैं या फिर क्या कहते हैं साहब आपका दून कहते हैं। जैसे एक घाटी का नाम है साहब आपका हरिद्वार, क्या नाम है साहब? हरिद्वार। तो हरिद्वार साहब आपका घाटी है। और दून क्या अर्थ क्या हो गया बेटा? देहरादून। जैसे एक दून हो गया जिसका नाम है देहरादून। तो घाटियों को साहब द्वार या दून के नाम से जाना जाता है। अच्छा, घाटी किसे कहते हैं? घाटी की परिभाषा आप समझने की कोशिश करिए बेटा, घाटी किसे कहा जाता है? घाटी की बड़ी सिंपल परिभाषा है, दो पर्वतों के बीच का खाली स्थान जो है, पर्वतों के बीच का जो खाली स्थान है, इस खाली स्थान को घाटी कहते हैं। घाटी की परिभाषा क्या हो गई? पर्वतों के बीच का खाली स्थान, पर्वतों के बीच का, पर्वतों के मध्य का खाली स्थान, मध्य का खाली स्थान। तो ये जो पर्वतों के मध्य का खाली स्थान है, इसे खाली स्थान को, खाली स्थान को घाटी कहते हैं। पर्वतों के बीच का जो खाली स्थान है इसे बेटा घाटी कहते हैं। ये कहलाता साहब आपका घाटी, ध्यान रखेंगे, इसे क्या कहते हैं साहब आपका घाटी कहते हैं। पर्वतों के बीच का जो खाली स्थान है इसे घाटी कहते हैं। सभी लोग समझ गए होंगे। ये जो बेटा शिवालिक है, इस शिवालिक से बस इतने ही सवाल आपके पेपर में आते हैं, शिवालिक से और कुछ नहीं पूछेगा, तो इसलिए ज़्यादा डीप जाने की हमें चर्चा भी, ज़्यादा डीप जाने की आवश्यकता नहीं है। यहीं से हमारा काम चल जाएगा, तो इसको ही पढ़ लेते हैं, आगे बढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब बेटा एक और बात आपको समझनी है, वो बड़ी ही इम्पोर्टेंट है, बड़ी ही इम्पोर्टेंट साहब आपकी बात है। उस इम्पोर्टेंट बात को हम कैसे समझेंगे, जरा एक बार आप सभी लोग बेटा ध्यान दो, इसको हम कैसे समझने की कोशिश करेंगे। देखिए साहब, जो हमारा ये पर्वतीय विस्तार है, ये जो साहब हमारा पर्वतीय भाग है, इसे पर्वतीय भाग का विभाजन जरा हमें देखना है साहब आपका। ट्रांस हिमालय, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय व हिमालय के बीच विभाजन। मैंने एक हेडिंग बनाया, ट्रांस हिमालय व हिमालय के मध्य विभाजन। इसको जरा समझ ले बेटा, मध्य विभाजन। तो ये विभाजन है क्या, कैसे हम इसको समझ सकते हैं, इसको जरा आप जानने की कोशिश करिए, इसको जरा ध्यान देंगे बेटा। देखिए बेटा, ये जो पर्वत श्रृंखला है, एक पर्वत श्रृंखला मैंने आप लोगों के सामने बनाई है। ये जो पर्वत श्रृंखला है, ये पर्वत श्रृंखला साहब आपका ट्रांस हिमालय का हिस्सा है। ये जो पर्वत श्रृंखला है ये ट्रांस हिमालय का हिस्सा है। ये जो सबसे पहला पर्वत हो गया बेटा, इस पर्वत को कहा जाएगा कराकोरम। क्या कहते हैं बेटा? कराकोरम कहते हैं। ये हो गया कराकोरम, ध्यान रखेंगे इसका नाम क्या हो गया बेटा, इसका नाम हो गया कराकोरम। कराकोरम के बाद सबको पता है अगली जो पर्वत श्रृंखला आ गई, इसका नाम है साहब आपका लद्दाख। क्या नाम है साहब इसका? इसका नाम है लद्दाख। और लद्दाख के बाद अगली जो पर्वत श्रृंखला है, इस पर्वत श्रृंखला का नाम है साहब आपका जास्कर। क्या नाम हो गया साहब इसका? जास्कर हो गया। अभी जो तीनों पर्वत श्रृंखला हो गई, इन तीनों पर्वत श्रृंखला से मिलकर के, तीनों पर्वत श्रृंखला को मिलाकर के जो पर्वत श्रृंखला बनती है बेटा, इसको कहा जाता है ट्रांस हिमालय। सबको पता है कि इसे क्या कहते हैं बेटा, इसे ट्रांस हिमालय के नाम से जाना जाता है। ये साहब आपकी ट्रांस हिमालय कहलाती है। थोड़ा सा और आगे अगर बढ़े बेटा, तो आगे अगर बढ़े तो एक कॉन्सेप्ट हम बड़ा अच्छा आसानी से हम यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे। वो कॉन्सेप्ट है क्या, वो कॉन्सेप्ट समझिए। इस ट्रांस हिमालय से जस्ट नीचे की ओर एक और पर्वत श्रृंखला है। ये जो पर्वत श्रृंखला है बेटा, इस पर्वत श्रृंखला का नाम है साहब आपका, ये जो पर्वत श्रृंखला मैं आपके सामने बना भी रहा हूँ, ये जो पर्वत श्रृंखला है इसका नाम है साहब आपका महान हिमालय। ये जो महान हिमालय है, ये महान हिमालय की मैंने तीन चोटियां यहाँ पर बनाने की कोशिश की है। तीन चोटियों को मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर बना रहा हूँ। क्या बना रहा हूँ जरा ध्यान दो बेटा।
देखिए साहब, ये जो पहला वाला पर्वत हो गया, इसका नाम है बेटा बृहद हिमालय। इसे बृहद हिमालय के नाम से जाना जाता है। सबको पता है कि इसे बृहद हिमालय कहते हैं। बृहद हिमालय के बाद अभी आपको बताया था मैंने, ये क्या है साहब आपका मध्य हिमालय है। और मध्य हिमालय के बाद अभी हमने देख ही लिया क्या है साहब आपका शिवालिक है। सभी लोग बस थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर करने की कोशिश करिए, साथ साथ जुड़े रहो, बहुत अच्छी चीज़ें हैं, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ। अब ये जो तीनों मिलकर के बना रहे हैं, ये जो तीनों मिलकर के बनाते हैं बेटा, इन तीनों के समूह से जो बनता है वो बनता है साहब आपका महान हिमालय, यानी कि इससे बेटा महान हिमालय का निर्माण होता है। अब एक सवाल आपका पेपर में अक्सर पूछा जा सकता है और बड़ा ही इंपॉर्टेंट वो सवाल है, और अक्सर पूछा जाने वाला एक सवाल है कि ये जो साहब आपका ये जो कराकोरम है या ट्रांस हिमालय है और महान हिमालय के बीच में, या ट्रांस हिमालय को महान हिमालय से कौन अलग करता है? तो ट्रांस हिमालय को महान हिमालय से जो अलग करता है बेटा, ये जो क्षेत्र है महान हिमालय से ट्रांस हिमालय को जो अलग करता है, इसे कहा जाता है I T S Z. क्या कहते हैं बेटा? I T S Z. Hindi में इसे सचर जोन के नाम से जानते हैं। मैं इसको बड़ा करके लिख दूं, इसे I T S Z के नाम से जानते हैं। इंडो तिब्बतन सचर जोन इसकी फुल फॉर्म है। इंडो तिब्बतन सचर जोन इसकी फुल फॉर्म है। अभी मैं फुल फॉर्म आप सबके सामने लिख दूंगा। अभी जो बृहद हिमालय है बेटा, इस बृहद हिमालय और जो मध्य हिमालय था, इस बृहद हिमालय को मध्य हिमालय से जो अलग करता है वह है साहब आपका एम सी टी। क्या है साहब आपका M C T, main central thrust. ये मध्य बृहद हिमालय को मध्य हिमालय से अलग करता है। थोड़ा सा और अगर आगे बढ़ें, आगे अगर बढ़ें बेटा, तो ये जो साहब आपका शिवालिक है और मध्य हिमालय है, इन दोनों को जो अलग करता है, शिवालिक हो गया और जो मध्य हिमालय हो गया, इसको जो अलग करता है वो करता है साहब आपका एम बी एफ। क्या अलग करता है साहब आपका M B F. M B F का मतलब है मेन बाउंड्री फोर्स। क्या है साहब? मेन बाउंड्री फोर्स, यानी कि एम बी एफ इसको क्या कर देता है साहब आपका अलग करता है। एक और बात आप लोग सभी लोग एक बात मेरी और हल्की सी ध्यान में रखिए बेटा, वो हल्की सी बात क्या ध्यान में रखनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वो मुद्दा है। वो मुद्दा ये है कि बेटा कि ये जो हमारा क्षेत्र है, ये जो पर्वत है, इस पर्वत पर साहब आपकी बर्फ जमी रहती है और बर्फ के पिघलने के कारण से, जब बर्फ पिघलती है तो बर्फ के पिघलने के कारण से साहब यहाँ पर मैदानों का निर्माण होता है। शिवालिक के बाद जो है बेटा ये क्या है साहब आपके मैदान है। शिवालिक के बाद जो है वो क्या है साहब आपके मैदान है। शिवालिक के बाद मैदान है। अब मैदानों को और शिवालिक को, मैदान और शिवालिक को जो साहब आपका अलग करता है वो अलग करता है बेटा I M F sorry M इसको एच एफ एफ अलग करता है। क्या करता है साहब आपका? एच एफ एफ शिवालिक को शिवालिक को जो मैदानों से अलग करता है वो करता है बेटा एच एफ एफ। ये एच एफ एफ है क्या, ये क्या बीमारी है, इस बीमारी को जरा समझिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही एक ऐसा खतरनाक टॉपिक है जो टॉपिक अगर पेपर में आ गया तो बहुत सारे बच्चे इसको छूते भी नहीं है। I T S Z, I T S Z जो है, I T S Z का फुल फॉर्म मैं लिख दूं बेटा तो इनका नाम है इसका Indo Tibetan, Indo Tibetan suture zone, Indo Indo Tibetan suture zone, इसका नाम हो गया इंडो तिब्बतन सचर जोन। और ये तो I T S Z है, ये बेटा ट्रांस हिमालय को महान हिमालय से अलग करता है। ट्रांस हिमालय को, ट्रांस हिमालय को महान हिमालय से अलग करता है। किससे अलग करेगा बेटा? महान हिमालय से। ट्रांस हिमालय को महान हिमालय से अलग करता है। ध्यान रखेंगे, ये इन दोनों को साहब आपका अलग करता है। अगर और थोड़ा सा डीप पूछ ले तो ट्रांस हिमालय की जो पर्वत चोटी है उसका नाम है साहब आपका जास्कर। तो जास्कर को किससे अलग करता है बेटा? बृहद हिमालय से। जास्कर को बृहद हिमालय से क्या करता है साहब आपका? ये अलग करता है। जास्कर को बृहद हिमालय से साहब आपका अलग करता है। ध्यान रखेंगे, जास्कर को बृहद हिमालय से साहब आपका ये अलग करेगा। इसका नाम होगा साहब आपका I T S Z. क्या हो गया साहब? I T S Z, Indo Tibetan suture zone इसका नाम है। तो ये इन दोनों को क्या करता है साहब आपका? अलग करता है। अगले की अगर बात करें तो अगला हो गया बेटा एमसीटी। अगला वाला जो आ गया वो आ गया साहब आपका एमसीटी। एमसीटी को और देख लो, फिर हम आगे बढ़ेंगे। एमसीटी की अगर बात की जाए तो इसकी फुल फॉर्म है बेटा मेन सेंट्रल थ्रस्ट। इसकी फुल फॉर्म क्या हो गई? Main central thrust. MCT की अगर बात करें तो इसकी फुल फॉर्म है बेटा main central thrust, main central thrust. अब ये ध्यान रखना, ये किसको अलग कर रहा है बेटा? ये अलग करता है साहब, एमसीटी जो अलग करता है, ये जो स्थित है ये अलग करता है बेटा, यह है साहब आपका बृहद हिमालय, बृहद हिमालय और बृहद हिमालय व लघु हिमालय के मध्य, बृहद हिमालय व लघु हिमालय के क्या है साहब आपका मध्य का क्षेत्र है, हिमालय के मध्य। तो इन दोनों के मध्य का जो क्षेत्र है या स्थान है या फोर्स है, इसे क्या कहा जाता है साहब आपका एमसीटी, यानी कि main thrust, main central thrust कहते हैं। अगला आ गया मध्य हिमालय और शिवालिक के बीच में आई सॉरी एमबीएफ। क्या है बेटा? एमबीएफ। एमबीएफ को और देख लो, एमबीएफ को और अगर देखा जाए तो बेटा ये एमबीएफ का मतलब क्या है? एमबीएफ, एमबीएफ का फुल फॉर्म होगी साहब आपकी main boundary fault, main boundary B O U N D R Y D E R Y, D E होता है बेटा, D E B O U N B O U N D E R Y, bean boundary fault, F A U L T fault. ये जो एम बी एफ है, ये एम बी एफ अलग करता है किसे साहब आपका? मध्य हिमालय को। किसे अलग करता है बेटा? मध्य हिमालय को शिवालिक से, या मैं कह सकता हूं कि मध्य हिमालय वह शिवालिक के मध्य में स्थित है। ये मध्य हिमालय वह किसके मध्य में स्थित है साहब आपका? शिवालिक के मध्य स्थित, शिवालिक के मध्य साहब आपका स्थित है ये। अगर एक और बात की जाए, वो क्या बात हम कर सकते हैं साहब, वो बात हम क्या कर सकते हैं? चलिए साहब गुड आफ्टरनून, जो साथी जुड़ रहे हैं उनका स्वागत है। बात करने का थोड़ा सा समय नहीं है, समय थोड़ा सा हमारे पास आज कम है, क्योंकि हमें चीज़ों को बहुत ज़्यादा अच्छे ढंग से समझना है, चीज़ों को बहुत अच्छे ढंग से यूटिलाइज करना है। अगला एक और है साहब आपका H F F. H F F की अगर बात की जाए तो इसका नाम है साहब आपका हिमालयन। क्या नाम है साहब इसका? इसका नाम है Himalayan, Himalayan front fault, F O R N T front fault, F A U L T fault, Himalayan front fault इसका नाम है। ध्यान रखेंगे, हिमालयन फ्रंट फोल्ट इसका नाम है। और ये किसको अलग करता है बेटा? ये जो है ये शिवालिक और मैदानों के बीच में है। शिवालिक है व मैदानों के मध्य है, व मैं मैदानों के मध्य। ध्यान रखेंगे, शिवालिक में मैदानों के मध्य। अब असल में ये जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र से पर्वत और मैदान बेटा अलग होते हैं, पर्वत और मैदान अलग होते हैं। इसी कारण से भारत में सबसे ज़्यादा जो ज्वालामुखी वाला क्षेत्र है, वो सबसे अधिक ज्वालामुखी वाला जो क्षेत्र है वो बेटा एच एफ एफ ही है। यहाँ से चूंकि पर्वत और मैदानों का संपर्क अलग होता है, दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं, तो अलग होने के कारण यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा भूकंप आते हैं। ये भूकंप जोन है, सबसे ज़्यादा सेंसिटिव जोन है भूकंप के लिए। क्या नाम है साहब इसका? एच एफ एफ। ये सबसे ज़्यादा भूकंप के लिए सेंसिटिव जोन है। इस जोन को आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे कि अगर सवाल आ जाए कि सर्वाधिक भूकंप के लिए कौन सा जोन प्रसिद्ध है, तो सर्वाधिक भूकंप जहां पर आते हैं वो है साहब आपका एच एफ एफ। इसका रीजन क्या है? हिमालयन फ्रंट फोल्ट है। इसका रीजन ये है क्योंकि यहाँ से पर्वत और मैदान दोनों एक दूसरे से क्या होते हैं साहब आपके? अलग होते हैं, इसलिए यहाँ पर भूकंप की संख्या ज़्यादा रहती है, ज़्यादा ही क्या है साहब आपका ये सेंसिटिव है। इसका आप एक स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और चीज़ों को बड़े ध्यान से पढ़ेंगे, बड़े ध्यान से इसको देखेंगे बेटा, क्योंकि ये बहुत ही मज़ेदार बातें हैं। आगे अगर बढ़ते हैं बेटा तो एक और छोटा सा टॉपिक है, इस छोटे से टॉपिक को निपटाते हैं, उसके बाद देखेंगे आगे हमें क्या करना है। देखिए साहब, हम पढ़ने वाले हैं उत्तर भारत के मैदान, उत्तर भारत के मैदान। तो उत्तर भारत के मैदान, तो उत्तर भारत के अगर मैदानों की बात की जाए तो सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि साहब हमारे देश में मैदान है कहाँ पर। देखिए बेटा, ऐसा नहीं है कि जहाँ पर खेती होती है वहाँ पर ही मैदान होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। जहाँ पर खेती हो वहीं पर मैदान बनते हैं। बेटा दक्षिण भारत की अगर बात की जाए तो दक्षिण भारत प्रायद्वीप पठार से मिलकर के बना है। अब प्रायद्वीप पठार की विशेषता आप सबको पता है कि पठार की विशेषता ये है कि पठार की विशेषता यह है कि इसका तल जो होगा वो समतल होगा, और पठार का तल जब समतल होता है तो उस समतल भाग पर खेती की जाती है। तो मैदान जो है वो मुख्य तौर पर उत्तर भारत में ही बनते हैं। नदियों के द्वारा दक्षिण भारत में उन्हें समतल जरूर किया गया तो खेती जरूर होती है, मगर वो पठार के शिखर पर होती है। मैदान जो बने हैं वो वास्तव में कहाँ पर बने बेटा? उत्तर भारत में बने हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो मैदानों का अगर निर्माण देखा जाए बेटा तो इनका जो निर्माण होता है वो निर्माण नदियों के कारण से होता है। किसके कारण से बेटा? नदियों के कारण। निर्माण जो होता है बेटा वो नदियों के कारण होता है। नदियों के कारण साहब उत्तर भारत के मैदानों का निर्माण होता है, नदी बनाती है मैदान। अगर इनका बेटा निर्माण का क्रम मैं आप लोगों को बताऊं तो निर्माण का क्रम और देख लें, फिर हम आगे बढ़ते हैं बेटा। निर्माण का क्रम अगर देखा जाए, निर्माण का क्रम, तो निर्माण का क्रम यह है कि बेटा सबसे पहले सबसे पहले कहानी क्या है कि सबसे पहले अगर बात की जाए निर्माण के क्रम की, तो सबसे पहले बना साहब आपका, सबसे पहले बना साहब आपका हिमालय। क्या बना साहब आपका? हिमालय पर्वत बना। सबसे पहले हिमालय का निर्माण हुआ। अभी जो साहब आपका हिमालय वाला क्षेत्र था, इस हिमालय वाले क्षेत्र में, हिमालय वाले क्षेत्र में बेटा ग्लेशियर बने। क्या बने साहब आपके? ग्लेशियर। ग्लेशियर मैं आपको बता ही चुका हूँ कि ग्लेशियर क्या होता है बेटा। ग्लेशियर होता है बर्फ का पहाड़, बर्फ का पहाड़। तो बर्फ का जो पहाड़ है, इस बर्फ के पहाड़ को क्या कहा जाता है साहब आपका? ग्लेशियर कहा जाता है। ये ग्लेशियर कहलाता है। तो ये क्या हो गया बेटा? हिमालय। हिमालय के बाद ग्लेशियर बनी। ग्लेशियर के पिघलने से बनी साहब आपकी नदी। क्या बनी साहब आपकी? नदी। और नदी अपने साथ लेकर के आई मिट्टी, नदी अपने साथ उपजाऊ मिट्टी लेकर के आई। तो नदी लेकर के आई साहब आपकी मिट्टी, और मिट्टी को जगह जगह पर छोड़ने से नदी के द्वारा क्या बनाए गए साहब आपके? मैदान बनाए गए हैं। तो ये बनाए साहब आपके मैदान। तो हमें एक बात समझ में आ गई कि जो मैदान है बेटा, ये मैदान हिमालय के निर्माण से बहुत साल बाद में बने हैं। बहुत साल बाद में साहब आपके इन मैदानों का निर्माण किया गया है। तो सबसे पहले साहब आपके हिमालय बना, हिमालय के बाद साहब उस पर बर्फ बन जमी यानी कि ग्लेशियर बना, ग्लेशियर के पिघलने साहब आपकी नदी बनी, नदी अपने साथ मिट्टी लेकर के आई और इस मिट्टी के कारण से ही मैदानों का निर्माण हुआ है। तो मैदान वास्तव में कहाँ पर पाए जाते हैं साहब आपके? उत्तर भारत में पाए जाते हैं। उत्तर भारत में साहब आपके मैदान पाए जाते हैं। इस बात को आप सभी लोग ध्यान रखेंगे बेटा। अब साहब अगर मैदान की बात की जाए तो मैदान को कई भागों में साहब आपका बांटा जा सकता है। जैसे पांच भागों में मुख्य तौर पर हम इनको बांटते हैं, मगर चार तो नदी के कारण बनते हैं और पांचवा जो है बेटा वो वर्षा के कारण बनता है। जरा थोड़ा सा ध्यान दो। कहानी यह है कि मान लिया कि साहब आपका आ, कहानी यह है कि मान लिया कि कोई भी एक नदी ले सकते हैं, आपका जो मन कर रहा है वो ले सकते हैं, और मन नहीं भी कर रहा तो भी नहीं ले सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है, अनिवार्य नहीं है। हमने यहाँ पर बेटा एक पहाड़ ले लिया। हमने क्या ले लिया बेटा? एक पहाड़। अभी जो पहाड़ था, इस पहाड़ से साहब आपकी एक नदी निकली है। पहाड़ से क्या निकली साहब आपकी? एक नदी निकली। तो बेसिक कॉन्सेप्ट आप सबको पता है कि जब भी कोई नदी साहब पहाड़ से निकलेगी तो जो नदी होगी, इस नदी का वेग जो होगा वो काफ़ी तेज होगा।
नदी का वेग काफ़ी तेज होगा और नदी जो अपने साथ उपजाऊ मिट्टी लेकर के आई है या मोटे मोटे कण लेकर के आई है, मिट्टी जो अपने साथ उपजाऊ लेकर के आई या साहब आपके मोटे मोटे कण जो ये लेकर के आई है, इन मोटे मोटे कणों को ये जगह जगह पर साहब आपकी छोड़ती हुई आगे जाएगी। जगह जगह पर साहब इनको छोड़ेगी और जगह जगह पर छोड़ने के कारण से नदी के द्वारा यहाँ पर ये जो उपजाऊ मैदान बनाए जाएंगे, नदी के द्वारा यहाँ पर ये जो उपजाऊ मैदान बनाए जाएंगे, इन उपजाऊ मैदानों को साहब आपका भाबर कहा जाता है। ये जो उपजाऊ मैदान है, इन उपजाऊ मैदान को भाबर कहते हैं। और भाबर की एक विशेषता है, वो विशेषता ये है कि बेटा कि भाबर की विशेषता ये है कि ये वे मैदान है जहाँ पर, ये वो मैदान है जहाँ पर मिट्टी के कण क्या होते हैं साहब आपके मोटे होते हैं। जहाँ पर मिट्टी के कण कैसे होंगे साहब आपके मोटे होंगे, इस बात को ध्यान रखिए कि मिट्टी के कण यहाँ पर साहब आपके मोटे होंगे। तो सबसे पहले नदी के द्वारा जिन मैदानों का निर्माण किया गया वो जो मैदान बनते हैं बेटा इन्हें भाबर कहा जाता है। अब ये जो हम आज के समय से आप तुलना नहीं कर सकते हो, ये तुलना की जा रही है बहुत पहले के समय से, पहले के समय से साहब इसकी ये तुलना की जा रही है। पहले क्या होता था कि यहाँ पर हरिद्वार उससे नीचे के कई सौ किलोमीटर तक या कई किलोमीटर तक कहानी क्या होती थी कि पत्थर पाए जाते थे। अब तो साहब हरिद्वार में भी आपको पत्थर देखने को नहीं मिल रहे हैं, पहले बहुत दूर तक पत्थर पाए जाते थे। अब किसानों ने पत्थरों को साफ कर दिया और साफ करके वहाँ पर खेती करना प्रारंभ कर दिया है। वहाँ पर किसानों के द्वारा अब जो है बेटा खेती करना प्रारंभ कर दिया गया है। तो पहले ये जो साहब आपके मैदान बनते थे, इन्हीं मैदानों को क्या कहते हैं बेटा, भाबर कहते थे। ये जो मैदान है इन्हीं मैदानों को साहब आपका भाबर कहा जाता था। तो यहाँ की विशेषता क्या थी? यहाँ की विशेषता ये है कि यहाँ पर मिट्टी के कण क्या हैं साहब आपके मोटे पाए जाते हैं। और ये जो पहला वाला मैदान बना, इस मैदान को क्या कहते हैं बेटा, भाबर का मैदान कहते हैं, इसको भाबर कहा जाता है। अब आज की तारीख में यहाँ पर खेती करना संभव हो गया क्योंकि लोगों ने पत्थर हटाए, सीढ़ीनुमा खेत बनाए और सीढ़ीनुमा खेत बना करके यहाँ पर खेती करना साहब प्रारंभ कर दिया गया है। थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं तो आगे अगर बढ़ें तो धीरे धीरे नदी का वेग कम होने लगता है। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे नदी का वेग कम होने लगेगा और नदी की चौड़ाई जो है वो लगातार साहब आपकी बढ़ती चली जाएगी। वेग कम होगा और नदी की चौड़ाई लगातार साहब आपकी बढ़ेगी। जब नदी की चौड़ाई बढ़ेगी तो नदी ज़्यादा क्षेत्र को कवर करेगी और ज़्यादा क्षेत्र को कवर करने के कारण से नदी के द्वारा ज़्यादा क्षेत्र को कवर करेगी तो नदी के द्वारा ज़्यादा क्षेत्र तक उपजाऊ मिट्टी को छोड़ा जाएगा। जब नदी ज़्यादा क्षेत्र तक उपजाऊ मिट्टी छोड़ती है तो इस उपजाऊ मिट्टी के छोड़ने के कारण यहाँ पर जिस दलदली मैदान का निर्माण होता है, वो जो दलदली मैदान है बेटा, उस दलदली मैदान को तराई का मैदान कहा जाता है। वो तराई के मैदान है। यहाँ पर पहले बहुत ही ज़्यादा दलदल होती थी। अब अंग्रेजों के द्वारा यहाँ पर यूकेलिप्टस को लाया गया और यूकेलिप्टस को ला करके यहाँ की दलदल को समाप्त करने की कोशिश की गई। यहाँ की जो दलदल थी, इन दलदल को साफ समाप्त करने की कोशिश की गई और इन मैदानों को खेती के योग्य यानी कि कृषि के योग्य बनाया गया।
तो ये जो साहब आपके मैदान हो गए, इन मैदानों को कहा जाता है तराई के मैदान। क्या कहते हैं बेटा इन्हें? इन्हें तराई के मैदान कहा जाता है। ये कहलाते हैं साहब आपके तराई के मैदान। ये बड़े उपजाऊ हैं। अब पहले तो इसमें साहब आपकी दलदल पाई जाती थी, अब अब इसमें दलदल नहीं पाई जाती। अब किसानों ने यहाँ का यूकेलिप्टस लगा दिया और यूकेलिप्टस लगा करके इन्हें साहब आपका खेती के योग्य साहब आपका बना दिया। ये जो बन गए, ये क्या किसके योग्य बन गए बेटा? ये खेती के योग्य साहब आपके बन चुके हैं। ध्यान रखेंगे, ये खेती के योग्य साहब इनको बना दिया गया है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं तो नदी का वेग धीरे धीरे अब कम भी होने लगेगा। अभी तो एक तरफ तो वेग बहुत ज़्यादा था, अब नदी का वेग धीरे धीरे कम होता है। जब नदी का वेग धीरे धीरे कम होता है तो नदी क्या करती है, लगातार अपना मार्ग बदलती रहती है। नदी को जहाँ से कमज़ोर हिस्सा मिलेगा नदी वहाँ से बह जाती है। नदी को जहाँ से भी कमज़ोर हिस्सा मिलता है नदी वहाँ से बहने लगती है। तो इस प्रकार नदी लहरा करके चलती है। जब नदी लहरा करके चलती है तो नदी के द्वारा जिस प्रकार के मैदानों का निर्माण होता है, वो जो मैदान बनते हैं बेटा, इन मैदानों को कहा जाता है साहब आपका खादर के मैदान। ये क्या कहलाते हैं साहब आपके? ये जो हैं ये जलोढ़ के मैदान कहलाते हैं। इनको कैसा मैदान कहा जाता है साहब आपका? जलोढ़ का मैदान कहा जाता है। ये जलोढ़ के मैदान कहलाते हैं। मैं समझता हूँ आपको समझ में आ गई होगी कि जब नदी लगातार मार्ग बदलेगी, कभी एक साल यहाँ से भागे बहने लगी, कभी एक साल आगे से बहने लगी, तो लगातार नदी के मार्ग बदलने के कारण जिन मैदानों का निर्माण होता है वो जो मैदान है बेटा वो जलोढ़ के मैदान है। अभी जो जलोढ़ के मैदान है, ये जलोढ़ के मैदान बेटा दो प्रकार के होते हैं। एक को कहा जाता है साहब आपका बांगड़, दूसरे को कहा जाता है साहब आपका खादर। ये जो जलोढ़ के मैदान हैं, ये जलोढ़ के मैदान बेटा दो प्रकार के होंगे। एक को कहा जाएगा साहब आपका बांगड़ और दूसरे को कहा जाता है साहब आपका खादर। ध्यान रखेंगे, एक को बांगड़ कहेंगे, दूसरे को क्या कहेंगे, खादर कहेंगे। नदी और आगे बढ़ती है। नदी जब बेटा आगे बढ़ेगी तो आगे लगभग अब समाप्ति की ओर चली आएगी। जब नदी लगातार समाप्ति की ओर जाती है तो नदी के लगातार समाप्त होने के कारण या समाप्ति की ओर जाने के कारण नदी का वेग बहुत ही कम हो जाता है। और नदी का वेग इतना ज़्यादा कम हो जाता है कि नदी जो है वो नदी जो है आगे की जो चट्टानें हैं इन चट्टानों को काट नहीं पाती और इन चट्टानों को काट नहीं पाती और उनके चारों तरफ से जगह जगह पर उपजाऊ मिट्टी छोड़ करके बहने लगती है और सागर में जाकर के मिल जाती है, यानी कि समाप्त हो जाती है। तो नदी क्या करेगी बेटा, लगातार नदी जो होगी वो लगातार साहब आपका लगातार जो बहती है तो अपनी जब अंतिम अवस्था में पहुंचती है तो नदी का वेग बहुत ही साहब आपका कम हो जाता है और कम होने के कारण उसको जहाँ से रास्ता मिल गया वो वहाँ से बह गई और रास्ता नहीं भी मिला तो वो साहब आपका ऐसे ऐसे करके धीरे धीरे समाप्ति की ओर पहुँच गई।
तो कहने का इशू क्या है? कहने का अर्थ बेटा ये है कि जो हमारी ये नदी है, ये नदी जो है लगातार लगातार बहने के कारण या लगातार अपनी स्पीड को कम करती रहती है और जहाँ पर भी इसको थोड़ा बहुत भी स्पेस मिलता है वहाँ पर मलबे को छोड़ती है और मलबे को छोड़ करके आगे बहते हुए साहब आगे निकल जाती है और जा कर के समुद्र में जा कर के बेटा मिल जाएगी या समुद्र में जा कर के बेटा गिर जाती है। ध्यान रखेंगे तो नदी के द्वारा ये जो साहब आपका मैदान बना है, इसी मैदान को कहा जाता है साहब आपका डेल्टा। इस मैदान को क्या कहते हैं साहब आपका? डेल्टा कहते हैं। ये मैदान डेल्टा ही मैदान कहलाते हैं। इस प्रकार नदी के जो मैदान हो गए, इन मैदानों को साहब जो बांट दिया गया है, उन नदी के मैदानों को जो बांटा गया, वो बांटा गया है साहब आपका कितने भागों में? चार भागों में मैंने यहाँ पर बांट दिया। कि जो नदी है, इस नदी में जल बह रहा है और इसी जल के कारण से जो बने हैं वो हमारे मैदान बने हैं। इन मैदानों को हमने मुख्य तौर पर कितने भागों में बांटा बेटा? चार भागों में बांट दिया है। अब यहाँ से जो सवाल हैं वो इतने कोई ख़ास इंपॉर्टेंट सवाल आपके नहीं बनते, मगर जो भी सवाल बनेंगे उन पर मैं एक एक करके थोड़ा थोड़ा सा इन पर फोकस करते हुए इन पर हम चर्चा करते हैं और चर्चा करते हुए बेटा हम आगे निकल जाएंगे। सभी लोग ध्यान रखिए और चीज़ों को समझते हुए चलिए। ये जो नदी ने बनाई, ये क्या बनाए बेटा? डेल्टा बनाए हैं। ये जो मैदान बने हैं ये साहब नदियों के कारण से बने हैं। चलिए साहब, चलिए, ये जो बना है हमारा चित्र है, ये मैदानों का साहब आपका एक चित्र बन गया। ठीक है साहब, पर्वतों से निकल करके नदी आगे पहुंची थी और आगे पहुंच करके इसने किसका निर्माण किया था बेटा? मैदानों का निर्माण किया था। अब ये जो मैदान बने हैं, इन मैदानों की एक एक करके हम विशेषता समझ लेते हैं। एक और मैदान साहब आपके रेगिस्तान वाले हैं। रेगिस्तान वाले जो मैदान बनते हैं वो वर्षा कम होने के कारण से बनते हैं। जब वर्षा कम होती है, जहाँ पर 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा हो, वहाँ पर रेगिस्तानी मैदानों का निर्माण होगा। तो एक एक मैदान को जरा मैं आपको समझा दूं कि क्या है मैदान, क्या नहीं है बेटा। सबसे पहला जो मैदान बना था वो था साहब भाबर। तो भाबर के मैदानों की विशेषता क्या है कि यहाँ पर मिट्टी के कण क्या होंगे बेटा? मोटे होंगे। मिट्टी के कण मोटे होंगे। मिट्टी के कण क्या होंगे बेटा? मोटे। मिट्टी के कण मोटे होते हैं। ध्यान रखेंगे, मिट्टी के कण कैसे होंगे? मोटे। अच्छा, सीढ़ीनुमा खेत बना करके खेती करना संभव। सीढ़ीनुमा खेत पर या सीढ़ीनुमा खेत बनाकर खेती संभव। सीढ़ीनुमा खेत बनाकर खेती संभव है, बनाकर खेती संभव। तो सीढ़ीनुमा खेत बनाकर के यहाँ पर खेती क्या है साहब? संभव है। अगर सीढ़ीनुमा खेत की बात की जाए तो विश्व में सर्वाधिक सीढ़ीनुमा खेत कहाँ पर है? चीन में। विश्व में सर्वाधिक सीढ़ीनुमा खेत, सर्वाधिक खेत जो है, सर्वाधिक खेत जो है वो विश्व में सर्वाधिक सीढ़ीनुमा खेत कहाँ पर है साहब आपका? चीन में है। कहाँ पर है बेटा? ध्यान ध्यान रखेंगे, चीन में है। तो यहाँ पर मिट्टी के कण मोटे हैं, सीढ़ीनुमा खेत बना करके खेती करना संभव है। तो ये जो मैदान हो गए, इन मैदानों को कहा जाता है साहब आपका भाबर। इन मैदानों को क्या कहते हैं बेटा? भाबर प्रकार के मैदान कहा जाता है। ये कहलाते हैं भाबर।
अब भाबर के नीचे जो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने पर जो मैदान आते हैं वो आते हैं बेटा तराई के मैदान। तो तराई के मैदानों की विशेषता है कि ये क्या है साहब आपके दलदली मैदान है। ये जो है बेटा दलदली मैदान है, ध्यान रखेंगे ये कैसे मैदान है साहब, दलदली मैदान है, ठीक। तो एक बात तो समझ में आ गई, दलदली मैदान है। अच्छा, यूकेलिप्टिस का प्रयोग करके, ध्यान रखेंगे यूकेलिप्टिस का प्रयोग करके, यूकेलिप्टिस का प्रयोग करके, यूकेलिप्टिस, यूकेलिप्टिस का प्रयोग करके, का प्रयोग करके खेती के, यूकेलिप्टिस का प्रयोग करके, प्रयोग करके खेती योग्य बनाया गया है, प्रयोग करके इसे खेती योग्य बनाया गया है। ध्यान रखेंगे खेती योग्य बनाया गया, तो इसे खेती योग्य बनाया गया। नाम से ही समझ में आता होगा यूके, यूके का मतलब ब्रिटेन, इसे अंग्रेज लेकर के आए थे। इसे यूकेलिप्टिस को बेटा अंग्रेज भारत में लेकर के आए, इसके नाम के आगे यूके लगा हुआ है, तो इसे अंग्रेज भारत में लेकर के आए। और इसे कहते हैं बेटा पारस्की का आतंकवादी, इसे बेटा पारस्की का आतंकवादी कहा जाता है। यूकेलिप्टिस क्या कहलाता है? पारस्की का आतंकवादी। ध्यान रखेंगे ये बेटा पारस्की का आतंकवादी है, सभी लोग ध्यान रखेंगे इसे पारस्की का आतंकवादी कहते हैं। दलदली क्षेत्र है और दलदली मैदान है, यूकेलिप्टिस का प्रयोग करके इन्हें खेती योग्य बनाया गया और इसे पारस्की का आतंकवादी कहते हैं। इसकी विशेषता जितना ये ऊपर जाता है उतने ही इसकी जड़ें नीचे जाती हैं और ये एक प्रकार से हम कह सकते हैं साहब आपके उपजाऊ मैदान है। ये कैसे बेटा? उपजाऊ मैदान है, ये उपजाऊ मैदान है। ऐसे नहीं है कि कम योग्य है खेती के, उपजाऊ मैदान है। तो ये जो हो गए, ये क्या हो गए साहब आपके, ये हो गया साहब आपका तराई के मैदान। तराई के मैदान से थोड़ा सा आगे बढ़े तो आगे बढ़ने पर अगले वाले जो मैदान आते हैं बेटा वो आते हैं साहब आपके अगले वाले जो मैदान हैं, इन मैदानों को क्या कहा जाएगा बेटा, ये जो मैदान होंगे इन मैदानों को कहा जाता है साहब आपका अगला जो आ गए बेटा जलोढ़ आ गए। क्या आ गए साहब आपके? जलोढ़ आ गए। ये जो जलोढ़ मैदान है, इन जलोढ़ मैदानों को दो भागों में बांटा जाता है, सबको पता है, ठीक है साहब। जलोढ़ मैदान नदी की विसर्प गति के कारण बनते हैं, नदी की विसर्प गति के कारण, विसर्प का मतलब सांपनुमा गति, नदी की विसर्प गति के कारण, गति के कारण निर्माण, नदी की विसर्प गति के कारण क्या होगा साहब, इनका निर्माण होगा, निर्माण होता है। नदी की विसर्प गति के कारण इनका साहब निर्माण होता है। सभी लोग ध्यान रखेंगे नदी की विसर्प गति के कारण। अभी जो मैदान है बेटा, ये मैदान कितने प्रकार के हैं? मैदान होते हैं साहब आपके दो प्रकार के, ये दो प्रकार के हैं। नंबर वन जो होगा बेटा, इस नंबर वन का नाम होगा बांगड़। नंबर वन का नाम क्या होगा? बांगड़। और दूसरे का क्या नाम होगा बेटा? खादर। क्या होगा साहब? खादर। अगर बांगड़ और खादर की बात की जाए तो बांगड़ जो साहब आपके मैदान हैं, ये बांगड़ मैदान जो होते हैं बेटा, ये बांगड़ मैदान जो होते हैं ये होते हैं साहब आपके पुराने।
पुराने मैदान कैसे, मैं अभी एक मिनट में बता देता हूँ। ये साहब आपके पुराने मैदान, और ये जो होते हैं ये होते हैं बेटा नए मैदान। ये क्या होते हैं बेटा? नए मैदान होते हैं। इनकी अगर बात की जाए तो ये बेटा कम उपजाऊ हैं, और खादर की अगर बात की जाए तो खादर जो होंगे बेटा ज़्यादा उपजाऊ होंगे क्योंकि नए हैं ये। ये क्या है बेटा? कम उपजाऊ हैं, और ये जो होंगे बेटा ये ज़्यादा उपजाऊ होंगे। ज़्यादा उपजाऊ क्यों होंगे? क्योंकि इनका निर्माण बाद में हुआ है, तो इसलिए साहब आपके ज़्यादा उपजाऊ। अब ये बनते कैसे हैं? अब ये बनते कैसे? मान लिया कि कोई नदी है साहब आपकी आ, किसी वर्ष में, मान लिया कि साहब आपका ये दो उन्नीस सौ पचास में, मान लिया कि कोई नदी जो है वो 1950 में इस मार्ग से बह रही थी। 1950 में जो था बेटा वो इस मार्ग से बह रही थी, यहाँ पर बह रही थी। धीरे धीरे इसने यहाँ पर ला करके मिट्टी छोड़ दी, धीरे धीरे साहब मिट्टी छोड़ी, ठीक। अब धीरे धीरे क्या हुआ कि इस नदी ने अपना मार्ग बदल दिया। ये नदी जो थी अपना मार्ग बदलती है, और लगभग 1970 में या 1975 में ये जो नदी थी, ये नदी कुछ नए मार्ग से बहने लगी, और जो नया वाला मार्ग था वो नया वाला मार्ग जो था वो साहब यहाँ पे ना होकर के वो जो नया मार्ग था वो कुछ यहाँ पर चला गया। नया मार्ग यहाँ चला गया तो अब इसने मिट्टी यहाँ पर छोड़ी, मिट्टी यहाँ पर छोड़ी तो ये जो साहब आपके मैदान बने थे, ये जो मैदान बने ये पहले बने तो इनको ही साहब आपका बांगड़ कहा जाएगा, और ये मैदान बाद में बने तो इनको क्या कहा जाएगा साहब आपका खादर कहा जाएगा। तो कहने का अर्थ है कि नदी के द्वारा मार्ग बदलने के कारण इन बांगड़ और खादर प्रकार के मैदानों का निर्माण होता है। बांगड़ या खादर प्रकार के साहब आपके मैदान बनते हैं। अगला एक और प्रकार का जो मैदान बचा उसे वो देख लेते हैं बेटा, वो क्या है साहब आपका डेल्टाई मैदान है। वो कैसा मैदान है बेटा? डेल्टाई मैदान है। डेल्टाई मैदान की अगर बात की जाए तो डेल्टाई मैदान से क्या क्या सवाल बन सकते हैं इसको भी देख लो बेटा। डेल्टा, अगर डेल्टा की बात की जाए तो डेल्टा का जो निर्माण है वो नदी की मृत अवस्था के कारण होता है। निर्माण नदी की मृत अवस्था के कारण, नदी की मृत अवस्था के कारण, मृत अवस्था के कारण, नदी की मृत अवस्था के कारण, मृतता मृत अवस्था के कारण। इसका निर्माण किसके कारण होगा? नदी की मृत अवस्था के कारण, मृत अवस्था के कारण। तो निर्माण जो होगा इसका बेटा वो नदी की मृत अवस्था के कारण होगा। एक और बात ध्यान रखना कि ये भी कैसे मैदान है साहब आपके? दलदली मैदान है। ये कैसे मैदान है साहब आपके? दलदली मैदान है। ये जो है बेटा दलदली मैदान है, ध्यान रखेंगे, ठीक है साहब। और ये भी साहब आपके उपजाऊ हैं, ऐसा नहीं है कि उपजाऊ नहीं है, ये भी साहब आपके उपजाऊ हैं, ठीक है साहब। दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा है, ध्यान रखेंगे। पश्चिम बंगाल में साहब आपका ये फैला हुआ है। एक लास्ट मैदान की ओर बात कर लें साहब, लास्ट मैदान जब सबकी बात हो रही तो इसकी भी बात कर लें। जो होता है बेटा इसे कहा जाता है साहब आपका रेगिस्तान।
रेगिस्तान की अगर बात की जाए तो रेगिस्तान का निर्माण कहाँ पे होगा? इसका जो निर्माण होगा, निर्माण होता है वहाँ, निर्माण वहाँ जहाँ 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा हो। 25 सेंटीमीटर से क्या हो साहब? कम वर्षा। 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा। जहाँ 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा होगी वहाँ पर रेगिस्तान का निर्माण होगा। और यहाँ की विशेषता क्या है कि यहाँ की विशेषता यह है कि जो मिट्टी के कण होंगे, ये मिट्टी के कण कैसे होंगे बेटा? मिट्टी के कण मोटे होंगे। वनस्पति की अगर बात की जाए तो वनस्पति जो होंगी, वनस्पति झाड़ी नुमा होंगी। वनस्पति जो होंगी वो कैसी होंगी बेटा? झाड़ी नुमा वनस्पति होंगी। मिट्टी के कण मोटे होंगे और वनस्पति झाड़ी नुमा होंगी। और पत्ती कैसी होंगी बेटा? पत्ती होंगी कांटे नुमा। कांटे नुमा जो होंगी साहब आपकी पत्ती होंगी। ध्यान रखेंगे पत्ती कैसी होंगी बेटा? कांटे नुमा जो होंगी यहाँ की पत्ती होंगी। कांटे नुमा कैसी होंगी साहब? यहाँ की पत्तियां होंगी। तो ये जो मैदान है ये बनते हैं साहब आपके रेगिस्तान वाले मैदान, ऐसे क्षेत्र में जहाँ पर 25 सेंटीमीटर से क्या होती है बेटा? कम वर्षा होती है। तो एक बार जरा आप ओवरव्यू देख लो। ओवरव्यू अगर देखें बेटा इसका, तो ये हमने मैदानों के बारे में पढ़ा है। तो ये जो मैदान है, ये मैदान साहब आपको समझ में आ गए होंगे कि मैदान मुख्य तौर पर कितने प्रकार के हैं साहब आपके? पांच प्रकार के मैदान साहब आपके बने हुए हैं। ठीक है साहब, एक स्क्रीन शॉट इसका ले लें, नहीं तो फिर आपको इसका वैसे दे दी जाएगी क्लास, पीडीएफ के फॉर्म में इसकी क्लास दे ली जाएगी, तो इसलिए आप इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लें। तो चलिए साहब, अब क्लास को हम यहीं पे समाप्त करेंगे। हम कल की जो क्लास रहेगी, कल की क्लास में हो सकता है कि आपको जितना अभी तक पढ़ाया गया उसकी एक क्वेश्चन की सीरीज लगवाई जाए। अगर पॉसिबल होता है तो कल क्वेश्चन की सीरीज लगवाएंगे, नहीं तो बेटा हम जो पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे कल प्रायद्वीप पठारों के बारे में, प्रायद्वीप पर्वतों के बारे में। कल हम अरावली से शुरुआत करते हुए आगे बढ़ेंगे और पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, नीलगिरी और अन्नामलाई और कार्डियम की पहाड़ी, पालनी की पहाड़ी, इन सब के बारे में जितनी जानकारी हो सकती है उतनी जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे। सभी लोग मेहनत करते रहिए, लगातार पढ़ते रहिए। लगातार पढ़ना बेटा अनिवार्य है। अगर आप लगातार पढ़ोगे तो सिलेक्शन पक्का होता है। ये प्रकृति का रूल भी है कि करत करत अभ्यास से जड़मती हो जा सुजान, रस्सी अबदत जान के सिल पर पड़त निशान। आपने कुआं देखा होगा, अब तो कुएं वैसे समाप्ति की ओर हैं, तो पहले कुछ समय पहले तक कुएं से पानी निकालने की व्यवस्था होती थी, तो एक रस्सी की सहायता से पानी बाल्टी के माध्यम से बाहर निकाला जाता था। जहाँ से रस्सी चलती थी वो घिस घिस कर वहाँ पर एक निशान बन जाता था। तभी से कहावत बनी है, करत करत अभ्यास थे जड़मती हो जा सुजान, रस्सी अबदत जान के सिल पर पड़त निशान। तो ऐसे ही मेहनत करने से सब कुछ संभव है। आप भी मेहनत करें, पक्का सिलेक्शन होगा। चलिए साहब, इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देते हुए मैं आपसे कहूँगा जय हिंद, जय भारत।